हाई फ्रेंज मैंने अपनी प्रीवेस वीडियो में एक इंवर्टर बनाया था जिसमें मैंने सॉफ्ट स्टार्ट और फीडबैक का फीचर अड़ किया था तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिक मैं यहाँ उपर स्क्रीन पे और नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आज हम उसे इंवर्टर में ओवर्लोड का फीचर अड़ करेंगे और इसके साथ अलामिंग के लिए बजर का फीचर और हीट को डिसिपेट करने के लिए फैन का फीचर भी अड़ करेंगे इस वीडियो को स्पांसर किया है All PCB ने जो के चाइना के एक अल्टरा फास्ट PCB मैनफेक्टर हैं तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस प्रॉजेक्ट को बनाते हैं प्रॉजेक्ट करते हैं सबसे पहले मैंने स्केमेटिक डायग्राम और PCB लेयाउट त्यार की इसके बाद मैंने गर्बर फाइल्स त्यार की और फिर All PCB वेबसाइट को ओपन किया यहां मैंने अपनी PCB के लिए Dimensions को सेलेक्ट किया PCB की Quantity को सेलेक्ट किया इसके बाद मैंने Quote Now पे क्लिक कर दिया इसके बाद अपने Required Parameters को सेलेक्ट किया और Solder Mask और Silk Screen के Color को सेलेक्ट किया इसके बाद shipment के लिए मैंने अपनी Country को सेलेक्ट किया और Add to Card पे क्लिक कर दिया फिर मैंने अपनी Gerber Files को अपलिट किया और इसके बाद चेक आउट पे क्लिक कर दिया इसके बाद अपने Payment Method को सेलेक्ट करके Payment कर दी और्डर बुक करने के 3-4 दिन के बाद आपको PCBs रिसीव हो जाएंगी तो सबसे पहले मैं सेरकिट में Buzzer और इसको ड्राइब करने के लिए एक BC547 ट्रांजिस्टर और एक 10K का रिजिस्टर लगा लेता हूं और इसके इलावा फैन को ड्राइब करने के लिए D313 ट्रांजिस्टर को लगा लेता हूं कर दो जाएंगी तो अब हम इसके प्रोग्राम में ओवर्लोड बजर और फैन के फीचर को एड़ कर लेते हैं मैं इस माइक्रो कॉंट्रोलर को प्रोग्राम करने के लिए USB ISP प्रोग्रामर यूज कर रहा हूं आप इसके लिए अपनी मर्जी का प्रोग्रामर यूज कर सकते हैं तो अब मैं इस माइक्रो कॉंट्रोलर को प्रोग्राम कर लेता हूं तो मैंने इस माइक्रो कॉंट्रोलर को प्रोग्राम कर लिया है अब मैं माइक्रो कॉंट्रोलर को PCB पे लगा लेता हूं तो जैसे के मैंने आपको बताया था ये एक युनिवर्सल PCP है और हम इसमें कुछ कॉंपनेट यूज नहीं करेंगे तो इसलिए हम इसमें रिले यूज नहीं कर रहें और हमें आउटपुट के सिरीज में करन्ट ट्रांस्वर्मर को लगाना है तो इस वज़े से हम रिले के क तू मैंने जंपर लगाकर रिले के टार्मिनल्स को शौट कर लिया है अब हम इस इनवर्टर की आउपुट पे एक सौकेट लगा लेंगे और इसकी इनवर्टर इनपुट ग il झाल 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 तो इसके कनेक्शन कुछ इस तरह से होंगे और मैं डिस्क्रिप्शन में इसके कनेक्शन की डायग्राम भी दे दूँगा तो चलिए अब हम इसके सारे कनेक्शन को कम्प्लीट कर लेते हैं और इसे टेस्ट करके देखते हैं झाल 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 झाल